किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। आप चने में एनपीके या डीएपी डालकर उसमें पानी लगाकर और चने में कीटनाशक दवा का छिड़काव कर, करके अगर ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हो तो किसान भाइयों आपकी सोच गलत है। आप चने में इस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार नहीं ले सकते हैं। अगर आप चने की सच में बम्पर पैदावार लेना चाहते हैं तो चने में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के अलावा आपको बहुत सारे सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी को पूरा करना पड़ता है। उसके अलावा विटामिन्स, एंजाइम्स और एमिनो एसिड, जिब्रेलिक एसिड, इन सभी की कमी को भी पूरा करना पड़ता है। तो किसान भाइयों सीधे शब्दों में कहे तो अगर आप चने का ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हैं तो आपको चने में किसी अच्छे टॉनिक का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। अब किसान भाइयों के सामने समस्याएं आती हैं कि टॉनिक काफ़ी महंगे होते हैं और उसके अलावा टॉनिक मार्केट में बहुत प्रकार के मिलते हैं, तो अच्छा टॉनिक कौन सा है जिसका चयन करके हम चने की फसल में प्रयोग करें, यह बहुत बड़ी समस्या पैदा हो जाती है। तो इस वीडियो में हम एक ऐसे अच्छे टॉनिक के बारे में बात करेंगे जो 100% जैविक हैं, ज़्यादा महंगा नहीं है और किसान भाइयों चने की फसल पर इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है और चने की पैदावार गारंटी के साथ बढ़ती है। तो इसके बारे में हम वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे, कौन सा टॉनिक है, कितनी मात्रा में प्रयोग करना है, कौन सी स्टेज में कर, करना है, उसकी क्या रेट रहेगी। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और किसान भाइयों आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। जो जिस टॉनिक का हम प्रयोग करने की बात कह रहे हैं उसका नाम है इफ़को की सागरिका। अब सागरिका दानेदार में भी मिलती हैं और लिक्विड में भी मिलती हैं। बहुत सारे किसान भाई चने की फसल में इसका प्रयोग करते हैं, हो सकता है आपने भी कभी इसका प्रयोग किया होगा। किसान भाइयों सागरिका में जो पोषक तत्व होते हैं उनमें nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, boron, iron, copper, zinc, manganese, amino acid, auxin, cytokinin और जिब्रेलिन होता है, जो हमारी फसल के विकास के लिए बहुत ही आवश्यक माने गए हैं। अगर हम चने की फसल में Iffco sagarika का प्रयोग करते हैं तो उससे ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, मिट्टी में पड़े पोषक तत्वों को ग्रहण करने में मदद मिलती है, zinc, sulphur, boron, iron, nitrogen की कमी को पूरा करती हैं। उसके अलावा फल फूलों की संख्या में वृद्धि करती हैं। अगर हम चने में इसका प्रयोग करते हैं तो चने में फूल बहुत ज़्यादा आएंगे, नए नए फुटाव की संख्या में वृद्धि करती हैं, यानी कि फुटाव अच्छे तरीके से करता है, नई नई प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक जड़ों का विकास में निर्माण करती हैं और किसान भाइयों, इसके अलावा यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में वृद्धि करती हैं, जिससे पौधे में हरापन भी बना रहता है। तो कुल मिलाकर बात करें तो Iffco सागरिका का प्रयोग अगर आप करते हैं तो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेगा और आप इसका प्रयोग एक बार करने के बाद अगले साल से ऑटोमेटिक ही करने लग जाओगे। किसान भाइयों, इसके प्रयोग करने के तरीके के बारे में बात करें तो आपको Iffco सागरिका दानेदार के रूप में भी मिल जाएगी और लिक्विड के रूप में भी। अगर दानेदार के डोज की बात करें तो आपको एक एकड़ में पाँच किलोग्राम Iffco सागरिका का प्रयोग करना चाहिए और अगर लिक्विड की बात करें तो आपको एक एकड़ में 250 एम एल सागरिका लिक्विड का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, इनके प्रयोग करने के समय की बात करें तो जो सागरिका दानेदार होती हैं उसका प्रयोग आपको जब आप चने में पहला पानी लगाते हैं तब आपको करना चाहिए। पहला पानी कुछ किसान भाई 25 से 30 दिनों के बाद लगाते हैं, कुछ किसान भाई 30 से 35 दिनों के बीच में लगाते हैं। तो जब भी आप चने में पहला पानी लगाए तब आप एक एकड़ में पाँच किलोग्राम Iffco सागरिका का प्रयोग जरूर करें। उसके अलावा किसान भाइयों, लिक्विड की बात करें तो जब आपके चने में फूल आने शुरू होते हैं उसके दो से तीन दिन पहले आपको Iffco सागरिका लिक्विड का स्प्रे करना चाहिए। किसान भाई ध्यान रहे, फूल आने से पहले आपको स्प्रे करना है, जिससे फूलों की संख्या में वृद्धि होगी, जड़ों का विकास होगा, चने में फुटाव अच्छे तरीके से होगा, चने में जो गेटे बनेंगे वह ज़्यादा मजबूत, उनमें दाना भराव अच्छे तरीके से होगा। तो कुल मिलाकर बात करें तो आपको Iffco सागरिका का प्रयोग चने की फसल में ज़रूर करना चाहिए, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और डोज की एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, Iffco सागरिका दानेदार पाँच किलोग्राम प्रति एकड़, Iffco सागरिका लिक्विड दो सौ पचास एम एल प्रति एकड़ का प्रयोग आपको करना है। तो किसान भाइयों, इनकी रेट की बात करें तो आपको जो पाँच किलोग्राम का पैक है वह सात सौ से आठ सौ रुपये के बीच में मिल जाएगा। लेकिन किसान भाइयों, इसका रिजल्ट इतना अच्छा है कि उसके आगे इसकी रेट कुछ मायने नहीं रखती है। तो आप एक बार सागरिका का प्रयोग ज़रूर करें। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।